हेलो दोस्तों, मैं Bisan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे दोस्तों HYDERABAD race की और तेईस अक्टूबर की race है। पहली race एक बज के तीस मिनट में, आखिरी race पाँच बजे है दोस्तों। और दोस्तों सबसे पहले आप सभी को रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। उम्मीद करता हूँ कि आपका दिन मंगलमय रहे और माँ दुर्गा इसी तरीके से आप पे अपनी कृपा बनाए रखे और हम सभी पे। और हैदराबाद की हम बात कर लेते हैं और उससे पहले यार एक सवाल जो कानों में बार-बार गूंज रहा है, मैं पहले भी आप लोगों को यार हर चीज़ बताता हूँ और अपडेट करता रहता हूँ एटलीस्ट वीडियो के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं पे यार एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लगती है अब कुछ भी पोस्ट करने के लिए। तो मैंने कुछ दिन पहले या मेरे ख्याल से दो हफ्ते करीब हो गए हैं, तो पहले ही बता दिया था कि मेरे पास टाइम का दोस्तों इशू है, तो मैं वीडियो जिसकी वजह से मैंने वोट बनाने पहले बंद करे, फिर आजकल मैं टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड भी नहीं बना रहा हूँ, सीधा सिलेक्शन लेके चल रहा हूँ। और कुछ रेसें हैं, लोगों का सवाल यही है कि भाई आप रेसें स्किप कर रहे हैं, सारी रेसें क्यों अपडेट नहीं कर रहे, या तो पहले आप रेसें गलत दे रहे थे या अब सही दे रहे हैं या अब गलत दे रहे हैं, तो ये क्या है। तो दोस्तों मैं एक्चुअल में जब भी आ, मैं वीडियो पहले बनाता था तो कम से कम मेरे को यार एक ना पूरा दिन लग जाता था दोस्तों। तो अगर मैं बात करूं तो एक ये वीडियो बनाने के लिए और एक सिलेक्शन निकालने के लिए मुझे करीब चौदह पंद्रह घंटे चाहिए होते थे, बट अब मेरे पास उतना समय नहीं है। तो मैं कि हर एक घोड़े का रन, इंसिडेंट और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ट्रैक वर्क या जो भी मतलब मैं देखता था वो सारी चीज़ें अब मैं नहीं देख पा रहा हूँ, इसलिए मुझे कुछ रेसें, और मैं नहीं चाहता कि मैं ऐसी कुछ भी डाल दूं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि यार मैं कोई भगवान हूँ कि जो मैंने लिख दिया वही होगा, ऐसा नहीं है। और मैं भी नहीं चाहता कि यार मैं ऐसी कुछ भी गलत लिख दूं, तो इस वजह से मैं जितना अपने टाइम में से जो भी मेरे को टाइम मिल रहा है, अगर उस टाइम में से अगर मैं कुछ पढ़ पा रहा, पढ़ पा रहा हूँ और मुझे लग रहा है कि यार ये घोड़ा यहाँ पे डिजर्व करता है और आता है, तो सिर्फ वही race मैं अपडेट कर रहा हूँ। बाकी टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड के लिए मुझे पता है कि उसमें मेरे को ज़्यादा समय नहीं लगता, तो आज मेरे पास अगर तीन घंटे हैं तो पहले मेरे पास सोलह अट्ठारह घंटे होते थे, तो टाइम बहुत कम हो गया, तो इसलिए मेरे को रेसें स्किप करनी पड़ रही है। और उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए हों कि कुछ रेसें स्किप करने का रीज़न क्या है, या फ़ायदा दोस्तों आप ही का है, अगर एक अलग नज़रिए से देखो, हर चीज़ को देखने का नज़रिया होता है। बाकी मैं यही कहूँगा बने रहो और सारी रेसों में अभी मेरे पास समय की शॉर्टेज है, जिस दिन समय होगा फिर दोबारा से वैसे ही कंटिन्यू कर लेंगे। ठीक है, तो पहली race में आ जाते हैं। 1600 मीटर क्लास फाइव की race है, एक number forever bond. Last time यार मैं बड़ा सरप्राइज हुआ इस घोड़े को, पता नहीं क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। ये घोड़ा बोर्ड आउट हुआ और समझ नहीं आया क्या हुआ है। इंक्वायरी ओपन हुई है घोड़े पे, बिल्कुल बनती है। और अगर जॉकी वाइज कहें मैं तो पता नहीं, शायद जॉकी सस्पेंड होना चाहिए हैदराबाद में। क्लास फोर में इतना बढ़िया रन देने के बाद लक्की जोन के साथ में, वो भी स्टील में यार। और लक्की जोन आज क्लास अगर आप देखेंगे मेरे ख्याल से क्लास थ्री भाग रहा था और उसमें गुड सेकंड हुआ है। और ये घोड़ा यार बिल्कुल यहाँ पे डिजर्व करता है। अब 1600 जा रहा है, अब 1600 में भी मैं उम्मीद करता हूँ कि एक खराब रन देखने को ना मिले। फॉरएवर बॉन्ड बिल्कुल डिजर्व करता है घोड़ा और पोटेंशियल है। और यहाँ पे ये मून वॉक के साथ में फेवरेट था जो भी, और उसके बाद दसवें से बारहवां लगा। उसी फील्ड में यार ये घोड़े हैं कुछ यहाँ पे भागे हुए हैं। कैंटरबरी भी उसी फील्ड में भागा था और ड्रीम ज्वेल भी उसी फील्ड में भागा था। तो दूसरा घोड़ा मैं यहाँ पे पिक लेके चलूंगा, पांच नंबर ड्रीम ज्वेल। यहाँ पे एक एडवांटेज देखने को मिल रहा है, स्टील से एल्युमिनियम हो रहे हैं और 1400 मीटर ऑलरेडी जीता हुआ है एक बारी पी साई कुमार के नीचे। और थोड़ा जॉकी का भी एडवांटेज देख सकते हैं। और अक्षय कुमार ठीक है, और वन टू की बैट है बुक के हिसाब से। एक number forever bond day best दे रहे हैं इस बारी, देखते हैं कैसा रन देता है। सेकंड race में आ जाते हैं दोस्तों, 1400 मीटर की race है, क्लास फोर। यहाँ पे तीन ही घोड़े नजर आ रहे हैं दोस्तों, एक नंबर एंकोर, दो नंबर सेक्रेड बॉन्ड, तीन नंबर यंग डायना। पिक लेके चलूंगा यंग डायना अजय कुमार। और लास्ट टाइम प्रीसेस के साथ में गुड सेकंड हुआ है, काफ़ी क्लोज है। खैर भाव यार मेरे ख्याल से 25-30 पैसे में घोड़ा सेकंड हुआ है, फेवरेट था। और दूसरा घोड़ा यहाँ पे पिक लेके चलूंगा, एक नंबर एंकोर अश्व गजराज के साथ में फेवरेट था और गुड सेकंड हुआ है। उम्मीद करते हैं यहाँ पे फील्ड ज़्यादा है नहीं तो इस बार जीते। थर्ड race में आ जाते हैं दोस्तों। थर्ड race मुझे, मैं यहाँ पे चौदह सौ मीटर की है क्लास फोर की। मैं टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में एक बारी बात कर लेते हैं पहले। एक नंबर क्वीन एम्प्रेस, दोनों रन बढ़िया हैं और शॉर्टर जा रहा है इस बारी, 400 मीटर शॉर्ट जाना है और अक्षय कुमार के नीचे देखते हैं। दो नंबर विंडसर, लास्ट टाइम कुछ इशू हुआ है घोड़े के साथ में और यहाँ पे यार ये घोड़ा डिजर्व करता है, स्टम्बल हुआ है लास्ट टाइम, जो भी है ये घोड़ा यार बिल्कुल बनता है यहाँ पे, मैं उम्मीद करता हूँ बोर्ड में रहे। डरबी भागा हुआ घोड़ा है और डिजर्व करता है यार, बोर्ड में रहना चाहिए घोड़े ने, मैं यही कहूँगा इसके लिए। और सरप्राइज भी कर सकता है, जीत भी जाए कोई बड़ी बा-, बड़ी बात नहीं है। तीन नंबर त्रिशूल, अ, पहला रन बहुत बढ़िया था यार, होपिंग स्काई से, स्काई के साथ में। फिर उसके बाद स्टर्निंग आर्ट के साथ में, अ, सोलह सौ थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा हो गया, दो सौ मीटर शॉर्ट जाना है। ड्राइवर जॉकी भी ठीक है, प्लेस आप या सरप्राइज कर सकता है। चार number flashing memories, upset place आप इस घोड़े को देख सकते हैं। पाँच नंबर है एनआरआई फेरी, सैडल स्लिप हो गई थी दोस्तों लास्ट टाइम और स्टनिंग आर्ट के आगे फेवरेट था और लग नहीं रहा था कि घोड़ा बोर्ड आउट होगा। खैर जब घोड़े कुछ ऐसे होते हैं और तो फिर बोर्ड आउट हो ही जाते हैं। पचास साठ पैसे में काफ़ी प्लेस भी लगी थी घोड़े की दब के और विनी लग रहा था वन साइडेड। उम्मीद करते हैं इस बारी कोई सैडल वैडल जो भी है यार कोई ऐसा, ऐसा इशू ना हो और घोड़ा एक बेटर रन दे। और यहाँ पे पोटेंशियल है घोड़े पे यार, गॉडफादर के साथ में चौथा लगा हुआ है बेंगलोर में। अब जिस हिसाब से मैंने ये घोड़े पिक करे हैं यार, और एक घोड़ा विडॉन है तो वन टू की बैट है, और विंडसर जिस घोड़े के लिए मैंने सबसे ज़्यादा कहा है हुड ऑन कर रहे हैं। और मैं फ़िलहाल इस race को अपनी तरफ से स्किप ही लेके चलूँगा दोस्तों। कुछ है मैंने जो सा भी आपको बताया। चौथी race में आ जाते हैं, दो हज़ार मीटर क्लास फोर की race है, टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में। एक number stunning art last time सोलह सौ जीता है और सूरज नायडू अगर मैं बात करूं तो शायद बढ़िया मैनेज किया था और शायद पूरा हंगा जिसे कहते हैं लगा ही दिया था और बेटर रन था। दो नंबर सनडेंस किंड किड, ये घोड़ा यार दो बारी मतलब रन क्लियर नहीं है। लास्ट टाइम भी काफी एक्सेस वेप यूज करके यार गुड सेकंड लगा है घोड़ा, शायद अगर पहले गैलप कर लेता तो शायद लग रहा था कि जीत भी सकता है। खैर उम्मीद करते हैं एक बेटर रन देख, क्लियर रन देखने को मिले। तीन नंबर अश्व गजराज, विवेक जी दो बारी बैठा है, दोनों बारी बोर्ड में रहा है घोड़ा और विवेक जी अच्छी राइड कर रहा है इस घोड़े पे, कई बारी होता है जॉकी का। चार नंबर होपिंग स्काई बाईस सौ मीटर गुड सेकंड लगा हुआ है चाइना टाउन के साथ में, लास्ट रन के हिसाब से चांस बनता है जीतने का। पांच number life is good surprise कर सकता है दोस्तों, चाइना टाउन के साथ में ही भागा है, ये चौथा लगा था उस दिन। और सात नंबर ओरिजिनल सिन कुछ घोड़े थे यार शुरू में और उनमें से एक घोड़ा यह है सकलेन बैठा हुआ था और पता नहीं क्या इंसिडेंट हुआ था, घोड़ा फेवरेट होने के बाद आठवां हो गया था, बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। खैर यहाँ पे इस बारी अक्षय कुमार बैठा है, देखते हैं कुछ इक्विपमेंट भी चेंज कर रहे हैं, हुड आर भी ऑन कर रहे हैं, टी एस और एक्स एन भी ऑफ कर रहे हैं। और यहाँ पे आठ नंबर है दास फास्ट ट्रैक, पहला रन 1400 में काफ़ी बैटिंग हुई थी और बाहर हुआ है और उसके बाद 1100 भगाया है, स्लो निकला है। और 1600 मीटर का बेंगलोर का रन बिल्कुल इम्प्रेसिव था। यहाँ पे अपसेट आप इस घोड़े को देख सकते हैं, नज़र बनाए रखना। तो ये race भी यार मुझे काफ़ी टाइट लग रही है और मैं इसको भी स्किप लेके चलूँगा। पांचवी race में आ जाते हैं, 2000 मीटर की race है क्लास थ्री की। यहाँ पे मैं सिंगल हॉर्स पिक लेके चलूँगा दोस्तों। चार नंबर डिटेक्टिव अक्षय कुमार, उम्मीद करते हैं एक बेटर रन देखने को मिले। एक्रोबैट के आगे सत्तर पैसे का फेवरेट था और सूरज नायडू बैठा हुआ था, गुड सेकंड हुआ है। और अभी एक्रोबैट मेरे ख्याल से कलकत्ता में फेवरेट था सोनाटा के आगे, तो यार ये घोड़ा यहाँ पे बिल्कुल बनता है, डिजर्व करता है। पहला 1800 मीटर आठ लेंथों से जीता हुआ घोड़ा है, तो 2000 मीटर बिल्कुल जाना चाहिए। और उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों छठी race में, 1600 मीटर क्लास टू की race है। एक नंबर असुमोरो को मेरे ख्याल से जिस हिसाब से लास्ट रन दिया यार, और 1600 मीटर में वेट का थोड़ा सा वो लग रहा है बस, आ, लास्ट टाइम लोअर वेट था अजय कुमार विदाउट विप में बहुत इंप्रेसिव रन था। इस बारी साढ़े तीन किलो का अलाउंस है, साढ़े छप्पन किलो जाना है। और जॉकी थोड़ा सा हल्का है, बाकी घोड़े का रन बड़ा सुपीरियर था यार। मैं उम्मीद करता हूँ एक और बेटर रन देखने को मिले। बिल्कुल पोटेंशियल है घोड़े पे, दोनों रन बहुत इंप्रेसिव है। और दूसरा घोड़ा इसी फील्ड में पिक लेके चलूंगा दोस्तों मैं, सात नंबर लिवर मोर। ये फिली डर्बी में मैं जो मेरी जिसे कहते हैं कि मेरे ख्याल से घोड़ा यार बिल्कुल बोर्ड में हिट हो सकता था, शायद लास्ट मोमेंट में हैंगिंग हुआ है घोड़ा। और इस फील्ड में 1600 मीटर में मेरे हिसाब से तो यार 1600 सूटेबल डिस्टेंस है, एक बेटर रन देखने को मिले सकलेन के नीचे। और वैसे क्लास का थोड़ा सा फर्क रह सकता है क्योंकि क्लास फोर जीता हुआ है और ये घोड़े यार क्लास वन के हैं यहाँ पे और क्लास टू जाने हैं। अब देखते हैं, फील्ड वैसे ये भी टाइट ही है, तो इन दोनों में race देखने को देखने की उम्मीद करते हैं। और उसके बाद सातवीं race दोस्तों 1200 मीटर की है, यहाँ पे भी मैं पिक लेके चलूंगा। तीन नंबर डिवाइन कनेक्शन मोहम्मद इकरम आलम और दो नंबर बरगंडी ब्लैक अभय सिंह। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ आप सभी को हैदराबाद के लिए बेस्ट ऑफ लक और ऑल द बेस्ट। और फिर इसके बाद दशहरा भी है, दशहरा की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं दोस्तों आप सभी को। दशहरे की सभी की छुट्टी है, हमारी भी छुट्टी है और आपकी भी छुट्टी है, एंजॉय करें परिवार के साथ में। और इसके बाद मिलते हैं 25 तारीख की रेसों में। 25 तारीख को दिल्ली है दोस्तों। और इसी के साथ बाय, टेक के मेरे भाइयों, बने रहें, बाय।